आत्मा का अपना अपना पार्ट चल रहा है स्टोरी अनुसार। उसके मन की रिकॉर्डिंग फिक्स्ड है। मेरे मन के अंदर रिकॉर्डिंग फिक्स्ड, आपके मन के अंदर रिकॉर्डिंग फिक्स्ड। अब मैं आपकी रिकॉर्डिंग को ठीक करने बैठ जाऊं तो क्या होगा?
कनेक्शन की जगह करेक्शन हो जाए।
हम्म, फॉल्टी कनेक्शन हो जाएगा। फिर आपस में फिर वो बोलेंगे तुम ज्ञान नहीं करो, हम तुम तो ज्ञान नहीं करते तो हम ज्ञान करते हैं, नहीं भी करते हैं फिर भी हम तुमसे तो अच्छे हैं। <laughs> हाँ, ये अंतर्मुखता का जीवन है, अपने अंदर की चेकिंग, बाहर कोई गलत है ही नहीं। Life of self observation is a blameless life of an angel. सिर्फ हर आत्मा का पार्ट मेरे लिए एक ब्लेसिंग है, हर आत्मा का पार्ट मेरे लिए एक दुआ है, दवा है, दवा आपको ज़ीरो स्टेट में लाने के लिए, और रादर आपको ये चेक कराने के लिए कि मैं कितनी ग्राउंडेड हूँ अपने ज़ीरो स्टेट में। इसलिए हर आत्मा का पार्ट जैसा है वैसा ही होना चाहिए। जो नहीं हुआ वो नहीं होना चाहिए, चाहे वो रीनी को कितना भी हो रहा हो कि ये क्यों नहीं हुआ। नहीं हुआ मतलब नहीं होना चाहिए, और वो हुआ चाहे रीनी को नहीं भी होना चाहिए था और हुआ तो वो ज़रूर होना चाहिए, है ना? तो it's a blameless life. Neither are you blaming your own mind nor are you blaming anybody else's part. Absolutely accurate है, बिल्कुल हर एक का पार्ट परफेक्ट है, जैसा होना चाहिए वैसा ही चल रहा है, क्योंकि उसका पार्ट आपको ये बता रहा है आप आत्मा कितनी ग्राउंडेड हो रियलिटी में, या बाहर के सीन्स रियल दिख रहे हैं आपको, चलती फिरते चलती फिरती लाशें रियल दिख रही है आपको। शब्द कड़क है पर ज़रूरी है। हम्म, रियल क्या दिख रहा है? हम्म, लिविंग लाइट। बिना लिविंग लाइट के ये बॉडी मैनिफेस्ट होगी? बिना लिविंग लाइट के लिए स्क्रिप्ट मैनिफेस्ट होगी? नहीं, कुछ भी मैनिफेस्ट नहीं रहेगा। Everything will stay unmanifested without the soul.
So I am that man unmanifest reality which allows the manifestation to take place. Whatever I touch, I give life to it. I the soul. And Baba is that catalyst. वो कैटलिस्ट है बाबा, जो कि आत्मा जब परमात्मा के प्यार में जब डूबी भी होती है ना, तो रियलिटी और अनरियलिटी के बीच में डिफरेंस देख सकती है। इसलिए जो अनरियलिटी है वो संस्कारों और संकल्पों के रूप में कॉन्स्टेंटली अनकॉन्शियस लेवल से कॉन्शियस लेवल पे आ रहे हैं, मोमेंट बाय मोमेंट, हर इंटरेक्शन में कोई ना कोई संस्कार, कोई ना कोई संकल्प आ रहा है। जैसे ही मुझ रियल आत्मा ने उन अनरियल संस्कारों जो स्क्रिप्टेड थॉट्स थे उनसे अपनी पहचान बनाई और वो मेरी रियलिटी बन गई। हम्म? तो जैसे ना, अम, अभी घर में पाठ है, अम, किसी का, जो जोर, जोर से लाउड टीवी सुनते हैं, है ना? <laughs> जोर से लाउड टीवी सुनते हैं, राइट? <laughs> तो अब मैं आत्मा ट्यून आउट हो जाती हूँ। क्या होता है? ट्यून आउट, है ना? टीवी चलते हुए भी मेरे लिए क्या है वो, और कभी-कभी उसकी आवाज़ धीमी भी कर देती हूँ। हम्म, पॉसिबल होता है तो धीमी भी कर देती हूँ, नहीं पॉसिबल होता है तो ट्यून आउट। ट्रू। ऐसे ही मेरी माइंड भी बहुत बोलता है, टीवी भी बहुत चलाता है वो। माइंड का टीवी कॉन्स्टेंटली चलता है। ट्यून आउट हो जाओ आप आत्मा माइंड के टीवी से। फिर क्या होगा? अब मैं आत्मा परमात्मा के माइंड को यूज़ करूँगी। तो परमात्मा के माइंड में क्या है? साइलेंस और <laughs> प्योरिटी, वेरी गुड। और उसको क्या दिख रहा है? परमात्मा को क्या दिख रहा है इस मोमेंट में भी? हाँ जी, परमात्मा को छोटी-छोटी लाइट्स दिख रही हैं, परमात्मा को बॉडीज दिख रही हैं। बाबा क्या बोलते हैं बॉडीज को? क्या शब्द यूज करते हैं मुरली में? हम्म, कठपुतली। <laughs> कठपुतली। <laughs> बिल्कुल कठपुतली दिखती है बाबा को। एक्चुअली में बाबा को बॉडी दिखती ही नहीं है। It is just nothing but a bundle of atoms and molecules.
Bundle of energy of matter, कुछ भी नहीं है बॉडी। बाबा को आपके माइंड की स्क्रिप्ट कैसे दिखती है? जो थॉट्स, डायलॉग्स, फीलिंग्स, इमोशंस चलते हैं, संस्कार चलते हैं, वो बाबा को कैसे दिखते हैं? स्क्रिप्ट और just energy, energy of some dark and light, day and night, Brahma का रात, ब्रह्मा की दिन, जस्ट एनर्जी है जिसको हमने भाषा में कन्वर्ट किया है। हमारा माइंड जैसे एक वो है ना, आजकल गूगल में गूगल ट्रांसलेटर होता है ना, हम एक शब्द डालते हैं हिंदी में तो वो इंग्लिश में ट्रांसलेट हो सकता है, राइट? ऐसे ही मैं माइंड, मैं आत्मा, मेरी जो वाइब्रेशंस हैं, जिसको भी मैं जिस एनर्जी को, डार्क एनर्जी को मैं जान दूंगी तो वो थॉट में कन्वर्ट होके फीलिंग में आ जाएगा। तो ट्रांसलेटर का काम करता है माइंड अंदर। इसलिए मुझे मन की भाषा समझ ही नहीं आती है, मुझे सिर्फ बाबा के मन की भाषा समझ आती है जो कि बिल्कुल साइलेंट है और यूनिवर्सल लैंग्वेज है, which is all souls belong to God and all souls are my family. और जब मैं एक परमात्मा को बिलोंग करती हूँ तो सारी विश्व की आत्माएं मेरे लिए बिलोंग, मैं मेरी हैं, मेरे लिए कोई स्ट्रेंजर नहीं है। है कोई स्ट्रेंजर आपके लिए? कोई भी नहीं है। तो जो परमात्मा को दिखता है वो मुझे दिखेगा, फिर जो परमात्मा को फील होता है वो मुझे फील होगा। मतलब मैं उसके मन, बुद्धि और संस्कार सब, मैं आत्मा, यही मेरा वर्षा है, उसको मैं यूज़ करती हूँ। मेरा मन चुप नहीं बैठेगा, साइड में पैरेलल वो भी बोले जा रहा है, पर मैं उसकी बातों को, मेरे लिए वो फॉरेन लैंग्वेज हो गई है और बाबा की बातें मेरी अपनी हो गई हैं। तो इतना अटेंशन देना होगा बस। हाँ जी, हाँ, I don't understand that language only.